कि अभी सब्सक्राइब करें और साथ में गंटी वाले निशान को भी दबा दें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो आपको नोटिफिकेशन के जरीए मिलती रहे दोस्तों वेलकम करता हूँ आज की इस वीडियो में दोस्तों क्या आप जानते हैं कि आप के पास जो एंड्रॉइड मुबाइल है या फिर आप मार्केट से नया मुबाइल फोन खरीते हैं तो आप उसको किस तरह से चेक करते हैं और उसमें जो जो मतलब है पार्ट लगे हु कान्फरिगेशन किस तरह करेंगे कि इस मुबाइल के किस तरह से चेक करें यह मैं आपको आज की इस वीडियो में एंड में दिखा दूंगा दोस्तों कोई भी आप मुबाइल फॉन खरीदते हैं तो आपको दुकांदार तो बोल देता है कि इसकी टूजी भी रेम हैं लेकिन काफी सारे दोस्तों को यह पता नहीं होता कि हम मुब आपको चेक कर लेकिन कॉछ लोगों कि किस तरह चेक कर सकते हैं दोस्तों को यह वडियो करना काफी सारे तो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि हम मोबाइल की जो रेम चेक करते हैं यह बहुत इंपॉर्टन चीज है कि हमें पता होना चाहिए कि मोबाइल की रेम क्या है क्या नहीं है दुकानदार तो हमें बोल देता है कि इसकी रेम टूजीवी है 16 ip β बूडर में बोल यह लेकिन हमें पताएंनshine यह कि टूजीवी रेम है भी नहीं है तो हम आपको बताव है कि मोबाइल की रेम किस तरह। करें तो दोस्तों आइए चलते हैं आजगी इस वीडियो की तरफ लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको आपको एक चोट सब्चेटिक लिखिकेशन के जरें मिलती रहे तो दोस्तों आज चलते हैं अज की इस हब मेरेन कि दोस्तों काफि सारे दोस्तों को नहीं पता होता कि मॉबैल गिम कि स्थे के आपका आज होता है यसा नहीं है कि किसी को भी पता नहीं होता जो सबसे पहले आपको क्या करना है कि अपने मुबाइल की सेटिंग में जाना है कि सेटिंग में आने के बाद दोस्तां को क्या करना है और देखिए यह मेरे पास update वर्जन ऐए 6.2 इसलिए मेरे menu इस तरह से कर दो आरही वागर किसी के पस अप्डट वर्जिन नहीं होता है तो वह मेन्यू एक एक मेन्यू खुल कि आते हैं लेकिन मेरे पास अब्ड़ेटर वर्जिन मेरे पास मेन्यू स्कार है आप यहां सर्च करेंगे मेमूरी यह देखे मेमूरी आ गई है अब इसकी रेम जो है तीन जीबी है अब दो जीबी में यूज कर चुका हूं वन जीबी खा लिए तो दोस्तों रेम इस तरह चेक की जाती है मुबाइल की बाकी जो भी चीजे हैं जो भी इसकी अब क्राशच काणुरीगेशन है मुबाइल की इस तरह चेक करेंगे अब दाइलप्याट में आएंगे स्टार हेश जीरो इस्टार हेश कि देखें आपके बस कितने सारे मेन्यों खुल गए हैं आप इस तरह से हर चीज को चेक कर सकते हैं यहां से कलर चेक कर सकते हैं तो नहीं आप वो चेक कर सकते हैं सेंसर चेक कर सकते हैं यह देखें सेंसर कि सेंसर आप यहां से चेक कर सकते हैं बाकिया आप यहां से स्पीगर चेक कर सकते हैं । सिरेंख केम है कि थो ह्याय है नहीं है यहांसे ळके कर सकते हैं कोई खराब तो नहीं है यह। यहां से आपका टच काम कारें नहीं पृड़ी काम , तो वहांसे में बखिखेंग्ग!!! देखिए अब यहां से थोड़ा जोर से हो रहा है तो इसका मतलब यहां से थोड़ा टच फिलो चलता है आप इस तरह टच चेक कर सकते हैं मुबाल का यह पूरा फिल करेंगे तो यह अकम हो जाएगा अब देखिए यह कहीं न कहीं से बच गया है इसलिए यहां से बच गया है नहीं मैंने यहां से बस्षाइगा गया दोसतों इस तरह से यहां से हर चीज को चेक कर सकते हैं If आधEr आज की वीडियों आपको डियो पसंद आए होगी और वीडियो को पसंद आए तो हमारी वीडियो को लाइक जरूर कर दें और हमारे चनल को सब्सक्राइब लाजमी करें शुक्रिया अल्लाइब